हेलो दोस्तों वेलकम बेक टो माई यूटूब चैनल ओटो पीनियन चलो जम बात करते हैं महिंद्रा की सबसे पावरफुल SUV महिंद्रा थार 4x4 के बारे में जैसे आपने देखा ही होगा पिछली वीडियो में हमने रिव्यू किया था 4x2 का इसकी रेंज स्टार्ट होती है 10,55,000 और टोप मोडल की कीमत है 16,80,000 रुपे यह आप इसका ब्लैक कलर देखने हैं 5 कलर्स का उप्शन है ब्लैक, रेड, वाइट, ग्रे और ग्रीन इसके सिनमेटिक सोर्ष देखते हैं कर देखते हैं इसका कुछ फीचर्स और इसमें क्या क्या देखने को मिलेगा आपको, LED लाइट, इंडिकेटर्स, फोग लैंप, हेड लाइट, विद लेडी, ब्लैक ग्रिल, थार की बैजिंग, महिंदरा की बैजिंग, ग्रेए कलर बंफर, हुड, वाइपर्स, बोशर, इसमें आपको 18 इंचल वे देखने को मिलेंगे, इसमें आपको आगे डिस्क ब्रेक, पिछे ड्रम ब्रेक देखने को मिलेंगे, इंडिकेटर, एम होग वन थर्टी की बैजिंग, एंटिना, साइड मिरर, फूट्रेस्ट, यह हार्ट टोप प्रूफ देखने हैं आप इसकी भी डिजाइनिंग, इसमें इंडिकेटर, और रिवर्स लाइट देखने मिलेगी और ब्रेक लाइट है जो एलेडी में मिलेगी रिफ्लेक्टर, टियर सेंसर, रिफ्लेक्टर, इसमें आफ्टर मार्केट कैमरा लगवाया गया है इस गाड़ी में आपको इसकी क्लियरटी भी चेक रहेंगे लास्ट में आप वीडियो को देखते रहें और अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सस्क्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए फॉर बाइ फॉर की बैजिंग थार की बैजिंग चलाइए बूट ओपन करके देखते हैं इसमें आपको 80 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिलेगा यह मिरर ब्रेक लाइट अगर आप इसको बंद कर देते को लोग करें चलो जासे फ्यूल डलता है वह चेक करते हैं कि अपर डीजल यहां पर एड़ ब्लू सभी कमपनियों ने अपनी आगे से ओटमेटिक यह फ्यूल ओपनर दे रखा है बसे कि महिंद्रा है जिसने अपनी थार में की से ओपन करने को मिलता है यह बहुत ही ओल्ड फैसन हो गया है अगर आप कभी वीजय से पैट्रल पंप पे इसमें फ्यूल डलवा रहे हो तो आपको खुद पैदल उतर कर आना पड़ेगा इसमें फ्यूल डलवाने के लिए चलो यह इसका पैसेंजर साइड दोर उपन करके देखते हैं थार की बैजिंग यहाँ पर थार की बैजिंग चलो इसकी लाश्ट्रू में जाते हैं इसमें आपको ब्लैक सीट कवर देखने को भी लेंगे ग्रे स्टीचिंग के साथ इस पेस के मामले में काफी अच्छी है यह मानलो ज्यादा तो अच्छी नहीं कह सकते हैं मिसे में पर बात वह है कि पिछे आराम से दो पैसेंजर आ सकते हैं हम इसको इतने वह ज्यादा पिछे बैठने के लिए रेटिंग नहीं देंगे कि कमफर्ट हो पर पिछे आराम से टू पैसेंजर तो आ सकते हैं चलो आगे से देखते हैं यह हैंडल वार लोक गलव बॉक्स आपके स्पीकर्स यह एस इवेंट यह पर थार और कैमल चलने वैसे डिजाइन चलो ड्राइवर साइड दोर ओपन करके देखते हैं कुछ ऐसी लगती है गाड़ी आपके मैनूल पैडल शिफ्टर्स स्पीकर्स स्पीकर्स आप यहां पर आपके ही ले ट्रेक्शन ओन ओफ यह लाइट के कंट्रोल्स यह वार्वियम कंट्रोल्स जैसे आपको पताएं चलो यह इसका इंजन स्टार्ट करके देखते हैं इसमें डौर ओपन है तो उसकी वह दिखार का है टायर डिरेक्शन जीरो डिग्री पेड़ा भी अब बिल्कुल स्ट्रेट है टायर इसमें आपको सेवन इंस कंट्रोंट में सिस्टम देखने को मिलेगा इसमें आपको एडवेंट्र स्टेटिक्स यह आपकी पावर टॉर्क इसमें नेविगेशन कार इंफ्रमेशन टायर प्रैसर इनोसेंस अलर्ट डियारल के कंट्रोल्स फ्यूल का एवरेज अभी यह दे रही है 16.4 किलोमेटर पर लेटर जो की गलत है आपको भी पर्ता होगें ट्वैल तक की आवरेज देती है इसमें आपके एपल कार प्ले हो जाएगा नाविगेशन हो जाएगा यहां पर ओटो क्लाइमेट एसी है यह आपका चार्जिंग पॉइंट यहां के वह यूस्वी के पोर्ट्स आपके पावर विंडो के कंट्रोल्स यह आप इसका 6 मैनूल ट्रांस्मिशन देख रहे हैं यह 4x4 के 4L न्यूट्रल 4 हाई 4x2 हाई यह आपके M4 टेंट मेंट के कंट्रोल्स यह क्रूज कंट्रोल्स स्रीमहिंद्रा का लोगो अगर आपको इसकी ओडियो क्वालिटी चेक करने हैं तो हमारे इंस्टाग्राम पेज बर जाकर चेक कर सकते हैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है यह लाइट के कंट्रोल्स यह वाइपर के कंट्रोल्स यह मैनूल अड़्जेस्ट यह मिरर के साथ यह लाइट उन ओफ कुछ दिखाते हैं अगर मैं जैसे फोर हाई पे करूंगा तो इसमें डिस्प्ली में आजाएगा इसमें दिख गया आपको फोर हाई यह हो गया फोर लोग यह आपका न्यूट्रल शरी फोर हाई पे हो गया यह तुका फोल्डर्स यह मैनूल हैंड ब्रेक यह मैनूल एड़्जेस्ट मिर इसमें आपको पंदरा सो सिसी का डीजल इंजन देखने को मिलेगा जो इसमें आपको फोर स्टार रेटिंग मिल जाती है और इसका ग्राउंड क्लिरेंस है वो भी 226 mm का है अगर आपको कोई भी कोई है वर इस गारी तो आप हमें कमेंड कर से लोग दोस्तों बाई से पूछते है वाइने इसमें यह काम कर रख है तक यह कितन defensive क्रेंशार 509 अब है कुव जेजनट Vijay देशव में ट undertaken morning इसमेपने मूजिक सिटम में क्यक्या काम बाई बाई का दन्यवाद बाई ने टाइम निकाल के रिव्यू दिया